शाहरुख खान की फ़िल्म dunki का बहुत क्रेज है, और हो भी क्यों ना? क्योंकि फ़िल्म शाहरुख खान की है। bollywood के king khan ने साल 2023 अपने नाम करने का फैसला कर लिया है। शाहरुख खान की साल के शुरुआत में पठान आई थी जिसने शानदार कलेक्शन किया था। उसके बाद शाहरुख जवान लेकर आए जो सुपरहिट साबित हुई है। ये फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर अभी भी शानदार कमाई कर रही है। अभी जवान का जलवा कायम ही है कि शाहरुख ने इस साल की तीसरी फ़िल्म dunki की अनाउंसमेंट कर दी है। ये फ़िल्म क्रिसमस के मौके पर 22 दिसंबर 2023 को सिनेमाघरों में रिलीज़ होगी। अभी से फैंस dunki को लेकर सुपर एक्साइटेड हो गए हैं। फ़िल्म अभी सिनेमाघरों पर रिलीज़ नहीं हुई है और इसके ओटीटी राइट्स को लेकर खबरें सामने आ गई हैं। शाहरुख खान की dunki के ओटीटी राइट्स बिक गए हैं। फ़िल्म ने रिलीज़ से पहले ही करोड़ों की कमाई कर ली है। dunki में फैंस को शाहरुख खान और तापसी पन्नू की जोड़ी देखने को मिलने वाली है। dunki फुल कॉमेडी और ड्रामा फ़िल्म है, ये एनआरआई बेस्ड स्टोरी है। न्यू प्लेयर फैंस को काफ़ी पसंद आने वाला है। शाहरुख खान की dunki नेटफ्लिक्स पर रिलीज़ नहीं होगी। इंडिया टुडे की रिपोर्ट के मुताबिक dunki के ओटीटी राइट्स जियो सिनेमा ने खरीदे हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक ये डील 155 करोड़ में हुई है, यानी फ़िल्म ने रिलीज़ से पहले ही 155 करोड़ की कमाई कर ली है। रिपोर्ट्स की माने तो डिजिटल और सैटेलाइट राइट्स दोनों 230 करोड़ में बिक गए हैं। मुन्ना भाई एमबीबीएस, लगे रहो मुन्ना भाई, जो कि सोशल मैसेज पर आधारित फ़िल्में हैं। थ्री इडियट्स, पीके, संजू जैसी फ़िल्में डायरेक्ट कर चुके rajkumar hirani ने dunki को डायरेक्ट किया है। ये फ़िल्म उनके डायरेक्शन में बन रही है। rajkumar hirani के फ़िल्मों की कहानी फूहड़ नहीं होती, उनकी फ़िल्में बहुत ही सुंदर कहानियों पर बेस होती है। dunki को गौरी खान, ज्योति देशपांडे और rajkumar hirani ने प्रोड्यूस किया है।